नमस्कार दोस्तों, लक्ष्मी नारायण परिवार में आप सभी का स्वागत है। हमारी तरफ से सभी को अक्षय तृतीया और परशुराम जन्मोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। इस वीडियो में हम जानेंगे क्या है अक्षय तृतीया पर पूजा का शुभ मुहूर्त, कौन से ग्रहों का संयोग आज बनने जा रहा है, इसके साथ ही साथ क्या है अक्षय तृतीया की पौराणिक कथा। तो वीडियो में बने रहें। वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाई जाने वाली अक्षय तृतीया को हिंदू पंचांग के सबसे शुभ दिनों में से एक माना जाता है। अक्षय तृतीया को अखा तीज भी कहा जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान परशुराम, नर नारायण और हयग्रीव का अवतार हुआ था। इस दिन सूर्य और चंद्रमा दोनों उच्च राशि में स्थित होते हैं, इसलिए इस दिन सोना खरीदना या नई चीज़ों में निवेश करना शुभ माना जाता है। अक्षय तृतीया पर 125 सालों बाद पंचग्रही योग भी बनने जा रहा है। मेष राशि में पांच ग्रह सूर्य, गुरु, बुध, राहु और यूरेनस पंचग्रही योग का निर्माण करेंगे, जबकि इस दिन चंद्रमा और शुक्र दोनों वृष राशि में होकर बेहद शुभ फलदायी स्थिति में होंगे। ये शुभ संयोग कई राशियों के लिए अच्छा साबित होगा। अक्षय तृतीया आज है, सभी को पता है, और पूजा का शुभ मुहूर्त है सुबह सात बज के उनचास से लेकर के दोपहर बारह बज के बीस मिनट तक। पूजा की कुल अवधि चार घंटे इकतीस मिनट की होगी। तृतीया तिथि का प्रारंभ 22 अप्रैल 2023 को सुबह सात बज के उनचास मिनट से हो जाएगा और तृतीया तिथि समाप्त होगी 23 अप्रैल 2023 को सुबह सात बज के सैंतालीस मिनट तक। अब जान लेते हैं क्या है अक्षय तृतीया की पौराणिक कथा। तो प्राचीन काल में सदाचारी तथा देव ब्राह्मणों में श्रद्धा रखने वाला धर्मदास नामक एक वैश्य रहता था। उसका परिवार बहुत बड़ा था, इसलिए वह सदैव व्याकुल रहता था। उसने किसी से इस व्रत के महामात्य को सुना और जब यह पर्व आया तो उसने गंगा जी में स्नान करके देवी देवताओं की विधि पूर्वक पूजा की। गोले के लड्डू, पंखा, जल से भरे घड़े, जो गेहूं, नमक, सत्तू, दही, चावल, गुड़, सोना तथा वस्त्र आदि दिव्य वस्तुएं दान की। स्त्री के बार बार मना करने पर कुटुंबजनों से चिंतित रहने तथा बुढ़ापे के कारण अनेक रोगों से पीड़ित होने पर भी वह अपने धर्म, कर्म और दान पुण्य से विमुख नहीं हुआ। यही वैश्य दूसरे जन्म में कुशावती का राजा बना। अक्षय तृतीया के दान के प्रभाव से ही वह बहुत धनी तथा प्रतापी बना। वैभव संपन्न होने पर भी उसकी बुद्धि कभी धर्म से विचलित नहीं हुई। अक्षय तृतीया के दिन इस कथा के श्रवण से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है।
तो कैसी लगी आपको जानकारी और अक्षय तृतीया की पौराणिक कथा? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इसी तरह से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। जय श्री हरि मित्रों।